अच्छे क्लास में हम लोग पढ़ने वारे हैं कुछ important phrase के बारे में इस सेसर में हम लोग 15 phrases के बारे में पढ़ेंगे और यह phrase आपकी speaking में बहुत ही use होने वाले हैं और इस phrase को पढ़कर आफ daily life में अप अपने English को और अच्छा कर सकते हैं और अच्छा speaking कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं आच्छा क्लास इससे पहले कुछ speaking class मैंने पहले अप्लोड कर दिया जो present tense पर डिपेंड था तो चलिए आज के phrases का क्लास स्टार्ट करते हैं पहला दिया गया है देखिए phrases का पहले मतलब जान लीजे क्या होता है phrase को हिंदी में बोलते हैं वाक्यांस phrase को हिंदी में बोलते हैं वाक्यांस तो हम लोग इसमें कुछ important phrase को पढ़ने वाले जिसमें पहला दिया गया है मुझे ऐसा लगता है तो आप लोग daily life में बोलते हैं मुझे ऐसा लगता है कि ये होने वाला है मुझे ऐसा लगता है कि आज पानी बरशने वाला है मुझे ऐस लग रहा है कि आजबाशात होने वाली है ऐसा लग रहा है कि आंधी आने वाला है तो यह क्या है कि मुझे ऐसा लगता है तो क्या हो जाएगा इंग्लिश इसके बात क्या है मेरी बेटी मेरी बेटी क्या होता है माई डॉटर मेरी बुटी का हम लोग बोलते हैं, my daughter इसके बाद क्या है, अगला station अगला station, अगला का मतलब क्या होता है, next next station लिख देंगे हम लोग उसके बाद है, बहुत पुराना बहुत पुराना का मतलब क्या होता है very old मुझे चाहिए, मुझे चाहिए तो आई नीट मुझे चाहिए आई नीट विशेश रूप से विशेश रूप से इसका क्या हो जाएगा हमारा विशेश रूप से कंजोर हैै तो हमेएं कि शुक्राइब शुथ्माइज कि और शुनाम कोई यह आर्थिक रोप से कंजोर हुआ थे सब क्या हो साँ इतला या नाय पैयší कि लांस्ट डिसीजन या फिर फाइनल डिसीजन कर फाइनल डिसीजन कि यहां फिर अपनेहीं कि गच या फिर अपसुलूटली राइट अपसुलियू राइट दोंос Delhi है और उनियूटली डारेल ऍली definite है तो यह अपसुलूटली राइट इत्री ही दोनों का मतलब एक होता है उसके यह दिए वैसे ही खिए है एनीवे एनीवे वैसे भी एनीवे उसके बाद क्या है अकारड का मतलब बताए कि अन्रीजन कोई रीजन कहना ही अन्रीजन है तो अन्रीजनेबल अकारड क्या जाएगा अन्रीजनेबल उसके की कार नहीं और कारण रही का मतलब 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 है unreasonable कोई का अरल का मतलब मतलब विशेश का मतलब तो इसको क्या बोलते हैं एक ऐता इंटर राष्टी राजनिति आंतराश्टी को क्या बोलते हैं international international इंटर्नेश्टिक पॉलिटिक्स इंटर्नेश्टिक्स चिन्नाई के पास तो क्या जाएगा नियर चिन्नाई नियर चिन्नाई लंबी दूरी लॉंग डिस्टेंस इसके बाद कोई terminal नहीं तो नो terminal इसके बाद ल लगभक दो महिनी तो लगभक क्या होता है? प्रतिस अप्ता का क्या होता है बस आज तुडे अउनली बस आज पैसा महत्व रखता है तो पैसा महत्व रखता है क्या होता है मनी मैटर मनी मैटर पैसा महत्व रखता है तो मनी मैटर इसके बाद है प्रत्यच नियंतर प्रत्यच नियंतर का मतलब क्या होता है डिरेक्ट कंट्रूल डिरेक्ट कंट्रूल उसके बाद है शिफारिष करना शिफारिष करना का मतलब होता है रिकमेंडेशन रिकमेंडेशन शिफारिष करना रिकमेंडेशन उसके बाद क्या है दुरलब ओशर दुरलब ओशर का मतलब क्या होता है रियर ओपर्चुनिटी रियर opportunity या पी यू होगा prayer opportunity उसके बाद देखी आगे आगे है कोई प्रतिभा नहीं तो क्या हो जाएगा no talent no talent उसके बाद है विचार विमर्ष का मतलब होता discussion विचार विमर्ष का मतलब होता discussion आगे है कोई रहष्य नहीं no secret no secret शूर वाले छित्र जहां सुष राबा होता है उसे क्या बोलते है noisy noisy areas आवासी छेत्र का मतलब क्या होता है residential areas उसके बाद क्या दिया गया सफलता पूरवक सफलता पूरवक का मतलब क्या होता है successfully successfully says fully को क्या बोलते हैं सफलता पुर्वक इसके बाद ताजा खबर ताजा खबर को क्या बोलते हैं latest news है ताजा खबर है latest news है हमेशा की तरह हमेशा की तरह का मतलब क्या होता है as usual as usual का मतलब क्या होता है हमेशा की तरह बस महान है का मतलब होता है simply great बस महान है simply great मैंने देखा आयशा कोई रिलीज नहीं क्icus जाए अगर नो रिलीज कोई रिलीज नहीं का मतलब क्या होता है नो रिलीज मेरी राइ मेरी राइ के क्या होता है मौ आइ उपिनियन घर पर रहू stay at घर पर रहू का क्या होता है stay at वापस जाना move back वापस जाना क्या होता है move back जरूरी का होता है necessary जरूरी का क्या होता है necessary कि रुपया समझाए किर्पया समझाएं का मतलब क्या होता है जैसे बोलते हैं हम लोग किर्पया हमें समझाएं तो क्या बोलते हैं प्लीज एक्स्प्लेइन उससे बाद है परंपरागत परंपरागत का मतलब क्या होता जो चीज परंपरागत हो ट्रेडिशनल हो से क्या बोलते हैं परंपरागत, traditional, उसके बाद पहली प्राथ्मिक्ता, पहली प्राथ्मिक्ता का मतलब क्या होता है, first priority, first priority, पहली प्राथ्मिक्ता, उसके बाद है, शर्थ ही नहीं, no condition, शर्त ही नहीं, no condition मेरा ग्यान, मेरा ग्यान का मतलब क्या हो जाता है, my knowledge नीजी राय, नीजी राय का मतलब क्या होता है नीजी का मतलब क्या होता है, personal राय का मतलब क्या होता है, opinion तो क्या हो जाएगा, personal opinion बुरा नहीं को क्या बोलते है, not bad नॉट बैड मैं डाइट पर हूं I am in diet मैं डाइट पर हूं फैसला का क्या होता है decision decision का होता है फैसला धीरे धीरे का क्या होता है gradually धीरे धीरे का क्या होता है gradually धीरे धीरे का क्या होता है gradually तो I hope आपको यह फ्रेज समझ में आ गया होंगा थैंक्यू